Hello guys, welcome back to my new videos. हम बात करने वाले हैं FIN NIFTY के बारे में कि कल किस तरीके से आपकी प्लानिंग होनी चाहिए। आज का दिन उतना खास नहीं था, ना तो Nifty के लिए, ना Banknifty के लिए, ना FIN NIFTY के लिए। ओवरऑल मार्केट की बात करें तो आज ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मार्केट ने नहीं दी, मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा बोर किया। तो देख लेते हैं FIN NIFTY का प्लानिंग क्या होना चाहिए कल के लिए और आज क्या हुआ था, कहां पर आप क्या बना सकते थे। तो जल्दी से जाते हैं अपने टेलीग्राम चैनल पर। सबसे पहले बताऊंगा गाइज, 1.6 के सब्सक्राइबर वाला ही हमारा चैनल है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा कुछ और मत लीजिए, यानी कि कहीं और गलत जगह ऐड मत हो जाइए। अब सबसे पहले देख लेते हैं आज के प्रॉफिट, जो कि आपको देखने को मिलेंगे बहुत कम, 786, 1184, 897, 1204। ये मैंने आप लोग को मिड मार्केट में बताया था कि मार्केट हमारा फुल ऑन साइडवेज है, तो जब तक हम इन लेवल्स के ऊपर नहीं निकलते तब तक तो हम वैसे ही कुछ नहीं करने वाले। उसके अलावा 8000 का प्रॉफिट। और एक और चीज़ ये इसलिए दिखाना चाहता हूँ मैं कि जो 8000 का ये लॉस है ना, ये because of internet issue हुआ है। तो आप लोगों को हमेशा बोलूँगा कि जब भी आप काम करते हैं तो इस तरह की दिक्कतें ना आए आपके साथ, वरना आप किसी दिन बड़े लॉस में जा सकते हो। तो नेट वेट का थोड़ा सा ख्याल रखा करो और पोजीशन साइजिंग भी इंपॉर्टेंट होती है कि आप किस पोजीशन साइजिंग में काम कर रहे हो। उसके अलावा one five zero, one five one zero का प्रॉफिट, ये हमारा Nifty का ट्रेड था, 151 पीएम पे दिया गया था आफ्टर 1 पीएम ट्रेड, जो कि ट्रिगर ही नहीं हुआ, मार्केट ने इसको ट्रिगर नहीं किया। ठीक है, ये हमारा एक और था, पहले हमने ये वाला दिया था, ये, आ, एक हमने दिया था कॉल साइड में, देन हमने दिया पुट साइड में, ना ये ट्रिगर हुआ ना ये ट्रिगर हुआ। एक्चुअली ये वाला ट्रिगर होने वाला था, लेकिन मैं समझाऊंगा Nifty के वीडियो में कि क्यों यहाँ पे जो प्राइस है ना, एंट्री अबव 127, ये एंट्री एक्चुअली 104 होने वाली थी, बट वहां पर जो कंडीशन हमको चाहिए थी वो नहीं मिली, और जिसके चक्कर में हमारा ये काइंड ऑफ छूट गया, नहीं तो 15-20 पॉइंट तो यहाँ पे हमारे ये बन जाते, तो फिर ये वाली नई एंट्री हमारी नहीं हुई। ठीक है, इसके अलावा Banknifty में हमने ये दो स्ट्राइक प्राइस दिए थे जिसमें 40-50 पॉइंट का मूव आया, उसके अलावा कुछ नहीं, बस ठंडा पड़ा रहा। दिखाना इसलिए था क्योंकि जो बताया है वो आपको ही बताना ज़रूरी है, बट ओवरऑल आज का दिन बेकार ही था, क्योंकि ना तो लोगों का प्रॉफिट बना है ना मार्केट अच्छा था। आप लोगों को मैंने ट्रेड कहाँ दिया था टेलीग्राम पर, वो दिखा देता हूँ। 50 पॉइंट का मूव सुबह आया था 45,700 के नीचे, आपको स्कैल्पिंग के लिए बोला था। उसके बाद एक और मैंने आपको मूव बताया था जहां पर भी आ, 50 पॉइंट का मूव आया था, ये देख सकते हो forty five thousand nine, forty six thousand ninety के नीचे पुट साइड स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी छोटे एसएल के साथ। और यहाँ पर कितना पॉइंट का मूव आया, कहाँ चला गया, वेट आ मिनट, मैं आपको दिखाता हूँ। ये आया था get ready for this move, get ready, हाँ 60 पॉइंट का मूव आया इंडेक्स के ऊपर और प्रीमियम पे मूव नहीं आया ज़्यादा, अराउंड 20-30 पॉइंट का ही मूव आया, बड़ा मूव नहीं आया। अब बात करेंगे हम यहाँ finnifty के बारे में, ठीक है। तो कल हमने आप लोगों को जो बोला था कि मार्केट क्या कर सकता है, देखो आज के दिन और कल के दिन एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो ये है कि मार्केट की क्लोजिंग पॉजिटिव हुई है। मार्केट आज नीचे गया लेकिन क्लोज वापस अपसाइड आके किया है और ये हमारे लिए बढ़िया है, ठीक है। क्यों बढ़िया है? अगर कल हम पॉजिटिव होते हैं तो हमें एक बढ़िया टारगेट देखने को मिल सकता है। यहाँ से एक ये ट्रेंड लाइन डाल दो, ठीक है, जिसके सपोर्ट के साथ मार्केट ऊपर जा रहा है। हमने बोला था ये लेवल्स के ऊपर आपको इन लेवल्स के लिए जाना है। ये लेवल्स के ऊपर मार्केट कब निकला है, यहाँ कहीं निकला है, लेकिन because of market sideways है तो वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता हुआ जा रहा है, आपको अच्छा ट्रेड प्लान करने का मौका नहीं दे रहा है। हमें चाहिए इस तरीके का मूव, इस तरीके का मूव, इस तरीके का मूव जिसमें पैसा बनता है। ये वो मूव है जिसमें पैसा बनता है, अदरवाइज पैसा आपका नहीं बनेगा। ये साइडवेज मार्केट है, इसमें आपका पैसा कभी नहीं बनेगा। ये साइडवेज मार्केट है, इसमें आपका पैसा कभी नहीं बनेगा। हमारा पैसा कब बनेगा? जब ये मूव आएंगे। ये आपको बढ़िया कैप्चरिंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेंगे। इनमें बनता है ऑप्शन बायर का पैसा। आप ऐसे मूव्स के लिए ही प्लान करो, ठीक है। ये हमारा एक ट्रेंड लाइन जा रहा है, हम कल की बात कर रहे हैं, आज तो कुछ खास हुआ नहीं finnifty में। इसको मार्क कर लो, काम आएगा। एंड ये जो इंपॉर्टेंट लेवल है अपना 20,440, इसको मार्क कर लो अपसाइड का, ठीक है। अगर हम यहीं कहीं ओपन होते हैं तो इसके ऊपर आपको मूवमेंट मिलेगा। कितना मूवमेंट मिल सकता है मैं बता देता हूं आप लोग को, कहां तक हमारा मार्केट जा सकता है, 480 से लेके 500 तक और फिर 550 560 तक। ये आपका अपसाइड का टारगेट होना चाहिए किसमें, finnifty में। But on the other side अगर हम इसको नहीं तोड़ पाते हैं तो आपका पुट साइड में हम इसके नीचे प्लान करेंगे, यानी कि 20,360 के नीचे। एक और तरीका है पता करने का कि किसके नीचे हम आ, प्लान कर सकते हैं फॉर द पुट साइड. तो एक सेकंड मुझे दे दो, यहाँ पे आज का डे लो ये रहा, आज का डे हाई ये रहा। अब इसमें देख लेते हैं हम 50% का एरिया कहाँ पर आ रहा है। 50% का एरिया काफ़ी नीचे आ रहा है, तो हम इसके बेस पर नहीं जा सकते। ये चीज़ मुझे एक समझ में आ रही है। अगर मैं इसको हटा के एक सेकंड दो, इसके अकॉर्डिंग हम बिल्कुल नहीं जा सकते, इस बात पे थोड़ा सा ध्यान दें। अगर हम इसके अकॉर्डिंग मॉर्निंग का ओपनिंग और लो को लेके लगाएं एक बार, तो हमें क्या लेवल देखने को मिल रहे हैं ये एक बार मैं देखना चाहता हूँ कि मार्केट ने कहाँ पे क्या लिया आज के दिन में सपोर्ट वगैरह। 50-60% पे सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर की तरफ निकला है। ओके ओके ओके, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट 20,360 का लेवल रहने वाला है और हमारे लिए इंपॉर्टेंट 20,440 का लेवल रहने वाला है। इसके अलावा आप ये जो बीच का एरिया है इसमें मैं बोलूँगा कि आप ट्रेड नहीं करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। मोमेंटम आएगा तो इस रेंज के बाहर आप ट्रेड प्लान करेंगे, अदरवाइज नहीं। अब ट्रेड प्लान कैसे होगी? एन पैटर्न के साथ हो सकती है, डब्लू पैटर्न के साथ हो सकती है, ठीक है, और एक ठीक ठाक स्टॉप लॉस के साथ काम करना है। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, टेलीग्राम से आपका पैसा बनेगा। आज भी इतने बेकार मार्केट में आपको 50-50 पॉइंट के स्कैल्प दिलवाए और मैं लिमिटेड ही काम करवाता हूँ, पूरे दिन नहीं आपको देता रहूँगा, ठीक है। मेरा काम सिखाने का ज़्यादा है, हमारे मेंबर्स सीखते ज़्यादा हैं। और कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो मेरे से पूछो। मिलते हैं Nifty और Banknifty के वीडियो में। Thank you.